Welcome in our channel Market News. Please like and subscribe and press the bell icon for latest video.
Hello दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में, जिसमें आज बात करेंगे urja global लिमिटेड की। दोस्तों आजकल ये शेयर काफ़ी चर्चे में है क्योंकि ये 100% से ज़्यादा का रिटर्न दे चुका है और अभी भी अपर सर्किट पे ही बंद हुआ है और इसमें और भी एक्सपेक्टेड है कि और भी ज़्यादा रिटर्न जनरेट करके किसी भी शेयर होल्डर्स को दे सकता है। तो दोस्तों इसमें आखिर ऐसा क्या है और किस तरह की कंपनी कारोबार करती है, और स्पेशली जो इसके कारोबार की बात करेंगे तो ये स्पेशली सोलर और रिन्यूएबल एनर्जी का शेयर है और बैटरी भी बनाता है, जो कि आगे जिस तरह से कहा जा रहा है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल का ज़माना आने वाला है तो वहाँ पे भी एक बड़ा प्लेयर उभर कर सामने आ सकता है। इसलिए दोस्तों ये दोनों हिसाब से रिन्यूएबल और इलेक्ट्रिसिटी दोनों के हिसाब से Urja global one of the best bet in the share market ऐसा कह सकते हैं हम। तो वहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इसका मैं प्राइस पैटर्न वन ईयर का ओपन किया हूँ, इस पर भी चर्चा करेंगे, आगे के टारगेट कहाँ तक आप सेट कर सकते हैं वो भी मैं बताऊंगा। लेकिन उससे पहले जो अपडेट आया उसकी बात कर लेते हैं और फिर इसमें टेक्निकल एनालिसिस भी करके देखेंगे और पूरा डिटेल्स में देखेंगे कि आखिर किस तरह के इसमें अभी क्या चल रहा है और आगे किस तरह के इसमें टारगेट हो सकते हैं। तो चलिए दोस्तों देख सकते हैं आज के दिन का ही अपडेट है 29 दिसंबर का। यहाँ पे क्लोजर ऑफ ट्रेडिंग विंडो का यहाँ पे अपडेट दिया है और बाकी मैं आपको पीडीएफ पे ले चलता हूँ कि इन्फॉर्म क्या किया है। जो ट्रेडिंग विंडो होता है वहाँ से जो उसको बंद कर दिया गया है अभी, उसके लिए इन्फॉर्म किया है कि यहाँ देख सकते हैं company code of conduct securities के तहत इन्फॉर्म किए। यहाँ पे ट्रेडिंग विंडोज जो क्लोजिंग हुआ है शेयर्स का shall remain close with effect from Saturday 1 January 2022 till the end of 48 hours after the announcement declaration of unaudited financial result of the company for the third quarter ending 31st December 2021 along with the unaudited financial result for the second quarter ending on 31st September 2021। यानी यहाँ पे दोनों क्वार्टर के जो अभी थर्टी सितंबर 2021 का और थर्ड क्वार्टर का जो रिजल्ट है दोनों का एक साथ कंपनी यहाँ पे रिजल्ट देने वाली है। तो इसके हिसाब से उन्होंने इसके बारे में इन्फॉर्म किया है। तो दोस्तों आपको ये बिल्कुल जो भी डेट आएगा वहाँ पे मैं वो भी बताऊंगा। यहाँ पे दोस्तों डिलीवरी पे बिल्कुल ध्यान देना है क्योंकि हाई वॉल्यूम के साथ भी डिलीवरी उठाई गई है और लगातार जिस दिन भी थोड़ा सा भी ओपन हुआ है उस दिन हाई वॉल्यूम के साथ फिर से अपर सर्किट लगा है, यानी इसमें बाइंग इंटरेस्ट बहुत अच्छी बनी हुई है।
यहाँ टेक्निकल्स की बात करेंगे तो टेक्निकल्स में देख सकते हैं कि ये जो है यहाँ पे रेट ऑफ चेंज अभी भी पॉजिटिव बरकरार है, मैकडी भी पॉजिटिव है। और यहाँ पे अगर स्कॉटिक परसेंटेज जो बुलिश हंड्रेड परसेंट है, यहाँ रिलेटिव स्ट्रेंथ अगर आप बेंचमार्क इंडेक्स में देखेंगे या सेक्टर इंडेक्स में देखेंगे पॉजिटिव बना हुआ है, यानी स्टैटिक रिलेटिव स्ट्रेंथ और अडेप्टिव रिलेटिव स्ट्रेंथ वो भी पॉजिटिव हो चुका है। तो यहाँ पे बिल्कुल पॉजिटिविटी बनी हुई है। लेवल्स की बात करें तो सुपर ट्रेंड बिल्कुल पॉजिटिव है, क्योंकि उसका सुपर ट्रेंड 16.40 के ऊपर पॉजिटिव दिखा रहा है। एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, सारे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर ये ट्रैवल कर रहा है, क्लोजिंग मिल रहा है, तो यहाँ पे और भी कन्विक्शन बढ़ रही है। तो दोस्तों यहाँ से परफॉर्मेंस देख सकते हैं, टू ईयर का परफॉर्मेंस वन थाउजेंड प्लस का रिटर्न है, वन ईयर का पर वहाँ पे टू फोर्टी परसेंट रिटर्न है, सिक्स मंथ का one forty three percent, three month two hundred percent, one month one thirty percent, one week twenty six percent और वन डे का रिटर्न फाइव परसेंट है। तो दोस्तों हर टाइम फ्रेम पे बढ़िया रिटर्न जनरेट करके दिया अपने शेयर होल्डर्स को। यहाँ पे अगर फंडामेंटल की बात करें तो देख सकते हैं जो रेशियोज की बात होती है हमेशा, वहाँ रिटर्न ऑन इक्विटी वो वन पॉइंट वन जीरो है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड वहाँ पे वन पॉइंट सेवन टू है और रिटर्न ऑन एसेट zero point three four. ये दोस्तों परसेंटेज में होता है तो इसलिए यहाँ पे ऐसे परसेंटेज दिख रहे हैं, लेकिन ये काफ़ी बढ़िया है। रिजल्ट्स की बात करें तो वहाँ पे नेट सेल्स 28.66 करोड़ है। एबिटडा आपको पिछले साल के कंपैरिजन में जो इस साल का था वो 0.26 का वो बढ़िया था, यानी प्रॉफिट बिफोर टैक्स 0.45 करोड़ के रहे थे और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी 0.45 था। तो यहाँ पे दोस्तों कंपनी का फिर से आपको आगे आने वाले दिनों में और बढ़िया यहाँ पे नज़र आ सकता है। यहाँ पे फाइनेंशियल्स में देखेंगे अगर कैश फ्लो की बात करें तो cash and cash equivalent zero पे था, लेकिन कैश फ्रॉम ऑपरेशन माइनस सेवन जो कि निगेटिव वहाँ पे जनरेट हुआ था। लेकिन कैश फ्रॉम फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ की बात करें तो वहाँ सिक्स करोड़ और कैश फ्रॉम इन्वेस्टमेंट टू करोड़ पे था। और प्रॉफिट एंड लॉस की बात करें तो नेट सेल्स देखिए 148 करोड़ का है, टोटल इनकम 151.82 करोड़, यहाँ पे देख सकते हैं 151.80 करोड़। टोटल एक्सपेंडिचर वो माइनस वन फोर्टी एट करोड़ का रहा है। तो यहाँ से P B I D T three point two three nine crore, three point two nine crore पे था। तो यहाँ से अगर बैलेंस शीट की देखें तो एस एच एस फंड वो लगभग उसमें चेंज ना के बराबर था, लेकिन थोड़ा सा अप ही गया है, वहाँ पे one sixty two point seven six crore पे रहा है। यहाँ पे नॉन करंट लाइबिलिटी 2.96 करोड़ है और यहाँ पे नॉन करेंट जो एसेट है one thirty eight point seven eight crore का, और करेंट एसेट देखिए कितनी अच्छी तरीके से ऊपर जाता हुआ दिखा है three ninety point zero one crore के आसपास। चार्ट भी आप देख सकते हैं इसके लगातार इंक्रीजिंग है, लगातार ऊपर की तरफ जाता हुआ दिख रहा है। एसेट एंड लाइबिलिटीज 210 करोड़ से भी बढ़कर 529 करोड़ पे आ चुका है। तो दोस्तों ये लगातार कंपनी अपने एसेट एंड लाइबिलिटीज भी बढ़ा रही है, तो यहाँ से बढ़िया नजर आ रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न्स, दोस्तों मैं हमेशा बात करता हूँ, अगर किसी शेयर को थोड़ा आपको और भी कॉन्फिडेंस लेना है तो आपको शेयर होल्डिंग पैटर्न्स भी देखना होगा। तो यहाँ देख सकते हैं प्रमोटर का होल्डिंग 31% है, यहाँ देख सकते हैं प्रमोटर का होल्डिंग 31% है, पब्लिक का होल्डिंग 68% है, एफआईआई का यहाँ पे होल्डिंग तो कम हो गया है, वहाँ पे देख सकते हैं zero point zero zero percent F I ने अपने सारे होल्डिंग हटा दी यहाँ से। डीआईआई का holding zero point zero one percent अभी भी बना हुआ है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एफआईआई का इंटरेस्ट मुझे लग रहा है फिर से जगह है इस शेयर में, और आने वाले दिनों में जब भी शेयर होल्डिंग पैटर्न इस दिसंबर के बाद अपडेट होगा तो वहाँ आपको दिख सकता है कि एफआईआई ने अपना स्टेक भी बढ़ाया है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको बिल्कुल इस शेयर्स में आपको जो यहाँ पे देखेंगे कि आगे इसमें किस तरह के ट्रेडिंग पैटर्न है, तो मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ कि प्राइसेस किस प्रकार के रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ देख सकते हैं कि वन ईयर का लो है वो 5.07 है और वन ईयर का हाई 18.90 जो कि आज का दिन का है। तो दोस्तों 29 दिसंबर 2020 में ये लो किया था 5.07 का, जब राइट इशू के रेस्पेक्ट में जो इनके डायरेक्टर हैं, कंपनी के डायरेक्टर, उनके ऊपर कुछ केस था जिसको लेकर, और अभी वो क्लीन चिट मिल गया है, तो वहाँ से इसमें लगातार तेज़ी बनी हुई है और आपको और भी ज़्यादा और बड़ा इसमें लंबा रेस का घोड़ा जिसे बोलते हैं कि आगे भी बहुत बड़ा रिटर्न जनरेट करके दे सकता है। तो दोस्तों इसमें दाव अगर आप लगाना चाहते हैं तो बिल्कुल अगर आपको मौका मिलता है तो आप बाई करके चल सकते हैं। वहाँ यहाँ से थोड़ा करेक्शन भी दिखा सकता है, तो बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। और हमेशा इन्वेस्टर की अगर आप सोचते हैं तो लॉन्ग टर्म का सोचें, और नहीं तो आप ट्रेडर हैं तो बिल्कुल आप छोटा मुनाफा बुक करके और उसी के हिसाब से स्टॉप लॉस भी यूज किए करिए, क्योंकि स्टॉप लॉस आप कैपिटल डिप्लॉय होने से बचाता है। मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ कि आप आ, अपना स्टॉप लॉस यूज करें। इसके urja global के बारे में बहुत सारे लोगों ने मुझसे सवाल पूछा था कि आगे के टारगेट क्या सेट करना चाहिए सर बताइए। तो उस पर मैंने सोचा कि एक इसमें बताता हूँ कि टारगेट क्या हो सकता है, किस तरह से सेट करना है। दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे प्राइस पैटर्न जो बना है बहुत मतलब एक ईयर में आप देखेंगे लगभग यहाँ से यहाँ तक कंसोलिडेट फेज में ही था, लगातार कंसोलिडेशन था। और जब लंबा कंसोलिडेशन कंसोलिडेशन ब्रेक होता है किसी भी शेयर का तो वहाँ पे बड़ा मूव आता है, इसलिए आप देख सकते हैं कितना अच्छा खासा मूव यहाँ पे आया है। तो दोस्तों यहाँ से जो पहला टारगेट आपको सेट करना है, मैं हमेशा किसी और की तरफ बड़े टारगेट नहीं देता है कि यार वन थाउजेंड चला जाएगा, वन हंड्रेड जाएगा। वैसे जो टारगेट देते हैं बीच में बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो अफेक्ट करते हैं। ऐसा एक दो शेयर्स में ऐसा हो सकता है, लेकिन हर शेयर्स में हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो इसीलिए पहले आप छोटे छोटे टारगेट सेट करें और वहाँ पे अपने प्रॉफिट को उसी प्रकार से थोड़ा थोड़ा बुक करते जाए और फिर ट्रेल करते जाए, नहीं तो अपने स्टॉप लॉस ट्रेल करें। वैसे ऐसे शेयर्स में आपको मौका बहुत कम मिलता है, लेकिन आप अगर हमेशा एक्टिव रहते हैं मार्केट में तो आप उसको अपना ट्रेल कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों जो पहला टारगेट रहेगा वो पहला टारगेट यहाँ से रहेगा आपका ट्वेंटी रुपीज़ का।
जो दूसरा टारगेट रहेगा वो रहेगा 22.5 का, और जो यहाँ से तीसरा टारगेट निकल कर आ रहा है दोस्तों 25.7 का। दोस्तों ये तीनों टारगेट आपको शॉर्ट टर्म में ही अचीव होते हुए दिख सकते। तो दोस्तों ऐसे ही छोटे बड़े अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आप कोई भी वीडियो मिस नहीं कर पाए। और अगर आप शॉर्ट टर्म बेसिस पर प्रॉफिट बनाना चाहते हैं या फिर किसी ऐसे शेयर को आप पिक करना चाहते हैं जो आपको शॉर्ट टर्म में मुनाफा दे सकता है, और हमेशा जो शेयर्स न्यूज में आते हैं वो मूव कर चुके होते हैं, उसके बाद न्यूज में आते हैं, तो आप अगर उसको मूव से पहले बाई करना चाहते हैं तो आप मेरे फ्री टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। वहाँ पे मैं short term positional call share करता हूँ और वहाँ पे मैं मार्केट मूवमेंट भी बताता हूँ कि किस तरह के मार्केट मूवमेंट हो सकता है। आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं एक्यूरेसी किस प्रकार की है, तो वहाँ पे आप वहाँ पे अपना एग्जिट भी ले सकते हैं और एंट्री भी ले सकते हैं उसके हिसाब से। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में नए न्यूज नए अपडेट के साथ। धन्यवाद।